आज बनाएंगे दाल की कचोडियां एकदम फूली फूली हलवाई स्टाइल बनाएंगे एक बार बनाएंगे दस दिन तक आराम से खाएंगे बहुत ही बढ़िया ये बनेंगी जबरदस्त इसका मसाला बनकर तयार होता है आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर पर बना इसमें हम एक छोटा चमच नमक का डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो नमक है वो पूरे मैदे पर अच्छे से लग जाए मतलब मिक्स हो जाए तो यह मैदा और नमक को हमने मिक्स कर दिया है अब हम इसमें घी डालेंगे यानिकि मौइन लगाएंगे त अच्छे से हम इसे mix करेंगे, पूरे मैदा पर घी जो है वो अच्छे से लग जाना चाहिए और जब हम इसे ऐसे बांधें तो ये बंधना चाहिए, अगर आपको ये mixture ड्राय लगे तो एक दो चम्मज घी के आप और डाल सकते हैं, तो जैसे ही ये shape ऐसे hold करने लग जाएगा उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे, अब इसका जो आटा हमें लगाना है, वो हमें semi soft लगाना है, यानि कि जो आटा है, वो बहुत ज्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए, और बहुत ज्यादा tight भी नहीं होना चाहिए ज्यादा tight लगाएंगे तो कचोडिया बहुत tight बन जाएंगी hard बनेंगी और बहुत soft लगाएंगे तो बहुत soft बन जाएंगी इसलिए semi soft आटा लगाना है और जैसी आटा लग जाएगा इसे ढखकर 30 minute के लिए छोड़ देंगे rest करने देंगे चलिए तब तक दाल देख लेते और दाल को हम डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में और हम इसे दरदरा पीसेंगे पूरा पेस्ट नहीं बनाना है ध्यान रखिएगा दरदरा ही हमें इसे पीसना है तो देखिए दाल को हमने पीस कर तयार कर लिया है और अब हम इसका मसाला तयार करते हैं यानि कचोडियों की बनाते हैं तो तीन से चार चम्मच हमने तेल डाला है पैन में इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच जीरा एक बड़ा चम्मच दरदरी पिसी हुई सौफ एक बड़ा चम्मच दरदरा कुटा हुआ साबुधनिया और एक बड़ा चम्मच हमें हींग कर डालना है हींग इसमें ज्यादा जाएगी क्योंकि हम बना रहे हैं कोटा की कचोड़िया तो हम इसे 10 से 15 सेकंड के लिए एकदम लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे ज्यादा नहीं 10-15 सेकंड इसके बाद हम इसमें डालेंगे 7 चम्मच बेसन जो जिससे हम चावल वगेरा खाते हैं खा सै our mix किया यह तो घ्राए हो गया तो हम क्या करेंगे बेसन को थोड़ा साइड में कर देंगे और दो तीन चम्मच तेल हम इसमें और डालेंगे और दोबारा से हम बेसन को mix करेंगे हमें liquid वाली consistency इसलिए चाहिए ताकि जो बेसन की भूनाई हो वो बहुत अच्छे से हो तो low flame पर ये देखिए liquid consistency आ गई है तो low flame पर लगातार चलाते रहेंगे तब तक जब तक ये ऐसे brown color का नहीं हो जाता बढ़िया से बेसन को हमें भूनना है बढ़िया सी खुश्बू आनी चाहिए और ऐसा color आना चाहिए जैसे ही हो जाएगा हम इसमें मसाले डालेंगे तो सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच हल्दी पाउडर दो चम्मच धनिया पाउडर के डाल देंगे इसक काली मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक सारी चीजों को सिर्फ एक बार हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करते हुए ज्यादा नहीं बस एक मिनिट तक हम इसे अच्छे से और पका लेंगे मसालों में कमी बिलकुल मत रखिएगा क्योंकि बाहर का ज अच्छे से सिर्फ एक बार मिक्स करेंगे स्टार्टिंग में डाल को पकाना नहीं है सिर्फ मसाले के साथ में इसे अच्छे से हमें मिक्स कर देना है जैसे यह मिक्स हो जाएगा एक दो मसाले और डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक चममच करम मसाला और इसके साथ ही एक से डेड़ चममच आमचूर पाउडर खटाई इसमें बिल्कुल भी कम नहीं होनी चाहिए अब बस इसे मिक्स करते रहेंगे और एकदम लो फ्लेम पर इसे लगातार हम चलाते रहेंगे हमें इसे तब तक चलाना है जब तक दाल का जो मॉइस्चर है वो खतम नहीं हो जात फिलिंग में अगर थोड़ी सी भी नमी रहेगी तो ये कचोड़ियां जल्दी खराब हो जाएंगी अदर्वाइस ये 8-10 दिन चल जाती है फिलिंग को ठंडा होने देंगे आटे को यहाँ पर चेक कर लेंगे आदा घंटा हो चुका है आटा बड़िया सेट हो गया है तो आटे को दो से तीन मिनट के लिए हम और अच्छे से मसल लेंगे चिकना कर लेंगे अब इसकी हम लोग थोड़ी थोड़ी सी लोई तोड़ लेंगे अपका चौड़ियां आपको कितनी बड़ी या छोटी बनानी है ये तोटली आपका चौइस है तो इसको थोड़ा सा हमने आटे को तोड़ा एकदम इसका पेड़ा बना लेंगे लोई बना लेंगे जैसे पराठे के लिए बनाते हैं और बीच में से ऐसे जगह बना देंगे साइड को थोड़ा सा पतला कर देंगे बिल्कुल वैसी जैसे पराठे को भरने के लिए हम एक कटोरी का शेप देते हैं वैसे ही देना है, filling को थोड़ा सा बीच में भरेंगे और थोड़ी-थोड़ी से filling भरनी है, बहुत ज्यादा भरेंगे तो कचोड़ियां फट जाएंके, तो थोड़ी-थोड़ी से filling हम बीच में डालेंगे और इसे इस तरीके से हम पैक कर देंगे बिल्कुल जैसा कि पराथे को पैक किया जाता है वैसे ही करना है और इसमें आपको सिर्फ एक चीज का ध्यान देना है कि ये फटनी नहीं चाहिए, कहीं से भी गैप नहीं होना चाहिए फिलिंग कहीं से बाहर नहीं आने चाहिए दोनों तरफ से अच्छे से प्रेस करेंगे और साइड्स को इस तरीके से हम दबाएंगे साइड्स से इसे थोड़ा सा हम पतला करेंगे तो ये देखिए बढ़िया सी कचोडिया बनकर तयार है अब हम इने फ्राइ करेंगे fry करने से पहले अपनी हथेलियों पे इसे थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर दे इससे ये अच्छी फूली फूली बन कर तयार होती है हर कचोड़ी को डालने से पहले कढ़ाई में इस तरीके से आप थोड़ा हथेली से प्रेस कर दे फ्लेम जो है पूरे प्रोसेस में लो से मीडियम पर रहेगा तेल ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए मीडियम गरम ही होना चाहिए शुरुवात में कचोड़ियों को टच नहीं करेंगे जब यह अपने आप उपर आने लग जाएंगी तभी हम कचोड़ियों को चलाना शुरू करेंगे और उन्हें धीरे धीरे हलके हलके हाथों से हम पलटना शुरू करेंगे ध्यान रखेगा स्टार्टिंग में हमें कचोडियों को टच नहीं करना है अपने आप उन्हें हलकी हलकी आज पे पकने देना है वो जैसे ही उपर आएंगी तभी हम उन्हें टच करेंगे तो ये देखे कैसे बढ़िया सी ये फूल कर तयार हुई है इन्हें इसी तरीके से ल कि ये कितनी बढ़िया फूल कर तयार हुई है तो बस इसे इसी टाइम तक हमें फ्राइ करना है क्योंकि जब हम इन्हें बाहर निकालें के तब भी इनकी जो कुकिंग है वो चलती रहती है तो जब आपको ऐसा कलर मिल जाए एकदम बढ़िया सा गोल्डन सा तब आप इन्ह बाहर निकाल दीजे और साइड में रख दीजे तो बढ़िया गर्मा गरम फूली फूली कोटा की कचौड़ीया तयार है आप इन्हें चटनी के साथ खा सकते हैं चाय के साथ इन्जॉय कर सकते हैं ये देखिए कितनी बढ़िया खस्ता बनी है ये जैसी ये ठंडी हो जाए आप इन्हें किसी airtight container में बंद करके रख दीजे और 8-10 दिन तक आराम से इसे खाईए कहीं ट्रावलिंग के लिए भी जा रहे हैं तो इसे साथ में लेकर जा सकते हैं कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कॉमेंट करके जरूर से बताएगा वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा जल भी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में तब तक के लिए बाबाए